अगर आपने कभी bharwa karela इस तरीके से नहीं बनाया है तो आप एक बार बना करके ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, आप सबको इसका टेस्ट बहुत पसंद आएगा। अगर आपको karela खाना नहीं पसंद है तो भी आप इसे बनाकर खाएंगे। चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए 400 ग्राम यहाँ पे karela मैंने लिया है। अच्छी तरह से इसे धो लेंगे और धोने के बाद अब इसे हम कट कर लेंगे। तो पहले इसका ये जो किनारा है इसे कट करके हटा लेंगे और बीच में एक कट लगाएंगे इसमें, जिससे कि हमें ये पता चल जाए कि karela जो है वो अंदर से ख़राब तो नहीं है। तो इस तरह से आपको काट लेना है। यहाँ पे ऐसे चेक कर लें, बिल्कुल क्लीन है। तो अब क्या करेंगे कि जितना karela है ना सबको हम इसी तरह से कट करके तैयार कर लेंगे। यहाँ पे अगर आप चाहें तो karela का ये जो छिलका है ना इसे छीलकर आप हटा सकते हैं। मैंने नहीं हटाया है, मैं ऐसे ही बनाऊंगी इसे। अब एक बर्तन में पानी रखेंगे और इस पानी में डालेंगे डेढ़ छोटी चम्मच नमक और फिर इसमें जो karela है इसे डाल देंगे और अच्छी तरह से इस karele को हम उबाल लेंगे सॉफ्ट होने तक। 80 टू 90% ये जो karela है ना ये पक जाना चाहिए उबलकर। तो जब तक karela उबल रहा है हम क्या करेंगे कि आलू का मसाला तैयार करेंगे। तो एक कढ़ाई में दो चम्मच सरसों का तेल डालेंगे, जो भी तेल आप खाते हैं आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तेल के अंदर डालेंगे पंचफोरन। पांच मसालों को मिला करके बनाया जाता है पंचफोरन। जैसे ही पंचफोरन थोड़ा भुन जाएगा इसमें हम कुटा हुआ एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन डाल देंगे और फिर चार से पाँच हरी मिर्च डालेंगे बारीक कटी हुई। एक मिनट के लिए इसे भुनेंगे। एक मिनट के बाद अब इसमें डालेंगे एक प्याज बड़े साइज़ का। प्याज को यहाँ पे बारीक कट कर लिया है हमने और अब ये जो प्याज है ना इसे हम अच्छी तरह से चलाते हुए भून लेंगे। जैसे ही प्याज का कलर चेंज होगा थोड़ा, इसमें आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच डालेंगे कुटी हुई लाल मिर्च, यहाँ पे एक छोटी चम्मच डाल देंगे आमचूर पाउडर और अच्छी तरह से इन मसालों को मिला लेंगे प्याज में। मिलाते हुए एक मिनट के लिए भून लेंगे और फिर इसमें डाल देंगे उबला हुआ आलू। तो यहाँ पे छः से सात आलू का मैंने इस्तेमाल किया है। इसमें स्वाद के हिसाब से नमक डाल देंगे और बारीक कटी हुई धनिया पत्ता डाल देंगे। अब ये जो आलू है ना इसे हम अच्छी तरह से मीडियम आंच पे चलाते हुए भून लेंगे। तो चार से पाँच मिनट इस आलू को आपको भूनना है चलाते हुए। और अब यहाँ पे ये जो आलू का मसाला है ना बिल्कुल रेडी है, अच्छे से भुन गया है। तो इसे अब हम साइड में रख लेंगे। इधर karela जो है ना ये भी अच्छे से उबल चुका है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। अब इस karele को भी हम पानी से निकाल करके थोड़ा ठंडा होने के लिए रखेंगे और जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा उसके बाद इसके अंदर का जो बीज है ना इसे हम निकाल लेंगे। इस बीज का इस्तेमाल हमें नहीं करना है तो इसे साइड में रख देंगे।
और अब यहाँ पे ये जो karela है बिल्कुल रेडी है। सारे करेलों से हम अच्छी तरह से बीज निकाल लेंगे। और अब क्या करेंगे कि इस करेले के अंदर भुना हुआ जो आलू का मसाला है इसे भरेंगे। तो अपने हिसाब से आप इसके अंदर कम ज़्यादा मसाला भर सकते हैं। अच्छी तरह से इसे हम दबा करके करेले के अंदर भर लेंगे। यहाँ पे देखिए, तो सारे करेलों में हमें ऐसे ही आलू का मसाला भर लेना है। और अब एक बर्तन में लेंगे एक कप बेसन। बेसन के अंदर डालेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। मिर्च अपने हिसाब से ही आप डालिएगा। आधी छोटी चम्मच डालेंगे जीरा पाउडर, नमक स्वाद के हिसाब से डाल देंगे और फिर इससे अच्छी तरह से मिला लेंगे। आप इसमें थोड़ा सा हींग भी डाल सकते हैं, तो थोड़ा सा हींग डाल लीजिएगा। फिर थोड़ा थोड़ा करके इसमें पानी डालेंगे और ये जो बेसन है ना इसका घोल बनाकर तैयार करेंगे। थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे तो इसके अंदर गुठलियाँ नहीं बनेगी और अच्छे से घोल बनकर तैयार होगा। यहाँ पे घोल जो है बिल्कुल रेडी है, आप देख सकते हैं ऐसा ही घोल होना चाहिए। यहाँ पे ये जो घोल है ना आप देख सकते हैं उंगली के ऊपर कितना अच्छे से कोट हुआ है। तो ऐसे ही करेले के ऊपर भी कोट होना चाहिए, तो उतना ही गाढ़ा रखेंगे। अब ये जो भरा हुआ karela है ना इसे घोल के अंदर डालेंगे और अच्छी तरह से कोट कर लेंगे इस करेले को हम, और फिर गरम तेल में इसे डाल करके फ्राई करेंगे। एक बार में कढ़ाई में जितना karela आ जाए उतना ही डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे, नहीं तो अच्छे से फ्राई नहीं होगा। तो यहाँ पे तीन karela मैंने डाला है। मीडियम आंच पे इसे हमें फ्राई करना है जिससे कि अच्छे से फ्राई होगा ये। थोड़ी थोड़ी देर पे इसे पलट देंगे और पलट पलट कर अच्छे से गोल्डन कलर आने तक इसे हम फ्राई करेंगे। थोड़ी देर में ही karela जो है ना गोल्डन कलर का हो जाएगा फ्राई होकर, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो अब इसे हम फटाफट से तेल से निकाल लेंगे और बाकी जो karela है ना उसे भी हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे टोटल karela हमने फ्राई कर लिया है। आप देख सकते हैं कि ये दिखने में कितना बढ़िया लग रहा है। अगर आपने कभी इस तरह से karela बनाकर नहीं खाया है तो आप इसे ज़रूर से बनाएं अपने घर में, आप सबको इसका स्वाद बहुत पसंद आएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं तो बहुत ही टेस्टी यहाँ पे bharwa karela बन करके रेडी है। आप इसे दाल चावल के साथ खा सकते हैं या फिर रोटी पराठों के साथ भी आप इसे खा सकते हैं। तो ज़रूर से बनाएं अपने घर में। अच्छी लगे रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, और चैनल पे नए हैं मेरे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।